इस वीडियो में हम देखेंगे कि उत्तल लेंस यानी अभिसारी लेंस द्वारा प्रतिबिंब कैसे बनते हैं। तो इस क्रियाकलाप के लिए हमें एक उत्तल लेंस की आवश्यकता होगी और मेरे पास यह उत्तल लेंस है जिसे आप देख सकते हैं। इसकी फोकल लंबाई 20 सेंटीमीटर है। हमें एक कागज़ की भी आवश्यकता है जिसमें हम प्रतिबिंब बना सकें। मेरे पास जो ये कागज़ है यह स्क्रीन के रूप में काम करेगा जिस पर हम प्रतिबिंब बनाएंगे। हमें एक मोमबत्ती और चार मार्कर की भी आवश्यकता होगी। हालांकि हम मार्कर के स्थान पर पेन भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने चारों मार्करों को चार अलग-अलग स्थानों पर रखा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। मैंने इन मार्करों को लेंस के फोकस बिंदुओं पर रखा है जिसकी फोकस लंबाई 20 सेंटीमीटर है। यह पहला मार्कर उस स्थान से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर है जहां मैं लेंस को रखूंगा और यह दूसरा मार्कर उस स्थान से 2F यानी फोकल लंबाई की दोगुनी दूरी पर है जहां मैं लेंस को रखूंगा। इसी प्रकार यह तीसरा मार्कर दूसरी ओर 20 सेंटीमीटर की दूरी पर है और यह आखिरी मार्कर दूसरी ओर 2F यानी फोकल लंबाई की दोगुनी दूरी पर है। अब प्रतिबिंब बनाने के लिए हम वस्तु के रूप में जलती हुई मोमबत्ती का प्रयोग करेंगे और इसे विभिन्न स्थानों में रखकर देखेंगे कि हमें प्रतिबिंब मिलता है या नहीं मिलता है। जैसे हम इसे 2F से आगे, फिर 2F पर, इसके बाद फोकस और 2F के बीच, फिर फोकस पर और अंत में फोकस तथा लेंस के बीच रखकर प्रतिबिंब प्राप्त करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम वस्तु यानी मोमबत्ती को 2F से आगे रखकर देखते हैं, लेकिन पहले हम किरण आरेख बनाकर इसे समझेंगे। तो यह मोमबत्ती है जिसे 2F से आगे रखा गया है और अब हम किरण आरेख बनाने के लिए इससे दो किरणें निकालेंगे। तो मान लीजिए कि यह पहली किरण है जो मुख्य अक्ष के समानांतर है। मुख्य अक्ष के समानांतर होने के कारण यह किरण उत्तल लेंस से गुजरने के बाद फोकस से होकर जाएगी। इसी तरह यह दूसरी किरण है जो लेंस के केंद्र से होकर गुजरती है और केंद्र से होकर गुजरने के कारण यह किरण बिना मुड़े सीधी चली जाएगी, यानी यह विक्षेपित नहीं होगी। अब ये दोनों किरणें जहां मिलेंगी वहीं पर वस्तु का प्रतिबिंब बनेगा और इस मामले में ये किरणें मुख्य अक्ष के नीचे मिल रही हैं। इसका मतलब है कि वस्तु का प्रतिबिंब कुछ इस तरह बनेगा। यह प्रतिबिंब उल्टा है और आकार में वस्तु से थोड़ा छोटा भी है। चलिए इसे स्क्रीन पर प्राप्त करने का प्रयास करते हैं और देखते हैं कि यह कैसा दिखता है। तो यहाँ हमने मोमबत्ती को 2F से आगे रखा है और मैंने लेंस को बीच में रखा है। अब यदि हम स्क्रीन पर देखें तो हमें एक बहुत छोटी लौ दिखाई दे रही है। यदि हम थोड़ी गौर से देखें तो यह लौ उल्टी दिख रही है। तो इससे पता चलता है कि जब किसी वस्तु को 2F से आगे रखा जाता है तो उत्तल लेंस से उसका प्रतिबिंब उल्टा बनता है और वस्तु से छोटा बनता है। लेकिन हम इस प्रतिबिंब को स्क्रीन पर प्राप्त कर सकते हैं, इसलिए यह एक वास्तविक प्रतिबिंब है।
आइए अब वस्तु को हम 2F पर रखते हैं, लेकिन पहले इसे भी किरण आरेख में समझ लेते हैं। तो यहाँ हमने मोमबत्ती को 2F पर रखा है। अब मान लीजिए कि पहली किरण मुख्य अक्ष के समानांतर है, इसलिए लेंस से निकलने के बाद यह फोकस से होकर गुजर जाएगी और इसी प्रकार दूसरी किरण लेंस के केंद्र से होकर गुजरती है, जो सीधी चली जाती है। आगे जाकर ये दोनों किरणें इस स्थान पर मिलती हैं, इसलिए यहाँ वस्तु का प्रतिबिंब कुछ इस तरह बनेगा। हम देख सकते हैं कि यह प्रतिबिंब लगभग वस्तु के आकार का है और साथ ही उल्टा भी है। अब चलिए देखते हैं कि यह स्क्रीन पर कैसा दिखता है। तो यहाँ वस्तु यानी मोमबत्ती को 2F पर रखा गया है और मैंने लेंस को बीच में रखा है। अब यदि हम स्क्रीन पर बन रहे प्रतिबिंब को देखें तो हमें स्क्रीन पर दिख रही लौ लगभग मोमबत्ती की लौ के आकार की प्रतीत हो रही है। साथ ही हम यह भी देख सकते हैं कि यह प्रतिबिंब उल्टा भी है, लेकिन चूंकि हम इस प्रतिबिंब को स्क्रीन पर प्राप्त कर सकते हैं इसलिए यह एक वास्तविक प्रतिबिंब है। आइए अब वस्तु को 2F और F के बीच रखकर देखते हैं। तो यहाँ मोमबत्ती 2F और F के बीच में रखी है और पुनः इससे हम दो किरणें निकालेंगे, इनमें से एक मुख्य अक्ष के समानांतर और दूसरी केंद्र से होकर गुजरेगी। आगे जाकर दोनों किरणें यहाँ मिलती हैं, इसलिए यहाँ वस्तु का प्रतिबिंब कुछ इस तरह का बनेगा। ठीक है, हम पुनः देख सकते हैं कि यह प्रतिबिंब उल्टा है और यह वस्तु से बड़ा भी है। चलिए अब इसे भी हम स्क्रीन पर प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ मोमबत्ती 2F और F के बीच में है और यदि हम इसके प्रतिबिंब को देखें तो हमें मोमबत्ती की लौ का आकार वास्तविक मोमबत्ती की लौ के आकार से बड़ा प्रतीत हो रहा है और यह उल्टा भी है। इसका मतलब यह है कि हमें यहाँ एक वास्तविक उल्टा और बड़ा प्रतिबिंब मिल रहा है। आइए अब हम मोमबत्ती को फोकस पर रखते हैं, लेकिन इसे भी पहले किरण आरेख में देख लेते हैं। तो यहाँ वस्तु लेंस के फोकस पर रखी है और इससे निकलने वाली एक किरण मुख्य अक्ष के समानांतर है, जबकि दूसरी किरण केंद्र से होकर गुजर रही है। लेकिन लेंस से गुजरने के बाद ये दोनों किरणें एक दूसरे के समानांतर चली जाती हैं। इसका अर्थ है कि ये दोनों किरणें कभी नहीं मिलेंगी, इसलिए हमें वस्तु का प्रतिबिंब भी नहीं मिलेगा। यानी कि हम कह सकते हैं कि यदि वस्तु को लेंस के फोकस पर रखा जाए तो हमें कभी भी वस्तु का प्रतिबिंब प्राप्त नहीं होगा। अब यदि इसे स्क्रीन पर देखें तो यहाँ भी हमें इसका कोई प्रतिबिंब नहीं मिल रहा है। इससे स्पष्ट होता है कि जब वस्तु फोकस पर रखी होती है तब वस्तु का कोई प्रतिबिंब नहीं बनता है, क्योंकि वस्तु से निकलने वाली किरणें वास्तव में कभी भी किसी बिंदु पर एक दूसरे से नहीं मिलती हैं।
चलिए अब हम वस्तु को लेंस के फोकस और केंद्र के बीच में रखते हैं। तो यह इस स्थिति का किरण आरेख है। यह इससे निकलने वाली पहली किरण है जो मुख्य अक्ष के समानांतर है, इसलिए लेंस से गुजरने के बाद फोकस से जा रही है। और यह दूसरी किरण है जो लेंस के केंद्र से गुजर रही है, इसलिए यह बिना विक्षेपित हुए सीधे चली जाती है। यहाँ हम देख सकते हैं कि ये दोनों किरणें एक दूसरे से दूर जा रही हैं, यानी कि ये अपसरित हो रही हैं, इसलिए ये दोनों किरणें वास्तव में कभी नहीं मिलेंगी। लेकिन यदि हम इन दोनों किरणों को पीछे की ओर और बढ़ा दें, जैसे कि यहाँ मैंने किया है कुछ इस तरह से, और फिर हम इसे यहाँ से देखें या इस दूसरी ओर से यदि हम इन्हें देखें, तो ऐसा प्रतीत होता है कि ये किरणें इस बिंदु से आ रही हैं। हालांकि वास्तव में ऐसा नहीं है, क्योंकि किरणें हमेशा वस्तु से आती हैं, लेकिन हमें यहाँ ऐसा प्रतीत हो रहा है कि किरणें पीछे से आ रही हैं। इसके फलस्वरूप हमें एक आभासी प्रतिबिंब दिखाई देता है और चूंकि ये किरणें वास्तव में कभी नहीं मिल सकती हैं, इसलिए हमें वास्तविक प्रतिबिंब नहीं मिलता है। हालांकि हमें जो आभासी प्रतिबिंब मिलता है उसे हम देख सकते हैं और यह प्रतिबिंब वस्तु से काफ़ी बड़ा और सीधा भी बन रहा है। इस प्रकार जब वस्तु फोकस और लेंस के केंद्र के बीच होती है तब हमें कोई वास्तविक प्रतिबिंब नहीं मिलता, बल्कि एक आवर्धित आभासी प्रतिबिंब मिलता है जिसे हम देख सकते हैं। लेकिन वास्तविक प्रतिबिंब ना होने के कारण हम इसे स्क्रीन पर प्राप्त नहीं कर सकते। आपने आवर्धक लेंस का इस्तेमाल किया होगा। आवर्धक लेंस वास्तव में उत्तल लेंस होता है और इस लेंस से हम वस्तुओं के बड़े यानी आवर्धित प्रतिबिंब देख सकते हैं। यही कारण है कि इससे हमें वस्तुएं, शब्द, चित्र इत्यादि बहुत बड़े दिखाई देते हैं और हम उन्हें आसानी से समझ सकते हैं। लेकिन उनका यह प्रतिबिंब वास्तव में एक आभासी प्रतिबिंब होता है जो वस्तु से काफ़ी बड़ा होता है और सीधा भी होता है।